नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड सरकार 10 दिनों में तेरह सौ पंचानवे पदों पर देगी नौकरी। राज्य की पंचायतों में विकास को गति देने वाले खाली पदों को 10 दिनों में भर दिया जाएगा। बता दें, पंचायती राज विभाग कनीय अभियंताओं और कंप्यूटर ऑपरेटर सह लेखा सहायकों के तेरह सौ पंचानवे पदों पर अभ्यर्थियों को अनुबंध पर रखने के लिए उनका पैनल तैयार कर रहा है। इसमें 526 कनीय अभियंताओं और आठ सौ उनहत्तर कंप्यूटर ऑपरेटर सह लेखा सहायक के पद हैं। पैनल के तहत उन्हें कार्य दिए जाएंगे। पंचायतों को निर्देश भी दे दिए गए हैं। बता दें, कर्मियों के बीच कार्य बंटवारे को लेकर खाका तैयार है। 5 अक्टूबर तक इनके लिए प्रखंड और पंचायत का क्लस्टर भी चिन्हित कर लेने के लिए कहा गया है। राज्य के मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि एक कम दबाव का क्षेत्र पूर्वी उत्तर प्रदेश में बना हुआ है। इसका प्रसार बिहार और आसपास के इलाकों में है। इसका असर राज्य के मौसम पर दिखने को मिल रहा है। वहीं 6 अक्टूबर से राज्य से मानसून की विदाई के लिए परिस्थिति बेहतर बन रही है। ऐसे में आज राज्य के विभिन्न हिस्सों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। गुमला में चार चरणों में होगा पंचायत चुनाव। त्रिस्तरीय पंचायत निर्वाचन 2021 की तैयारी को लेकर बैठक सोमवार को विकास भवन सभागार में हुई। अध्यक्षता जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त गुमला शिशिर कुमार सिन्हा ने की। इस दौरान पुलिस बलों की प्रतिनियुक्ति समेत अन्य कार्यों के सफल संचालन को लेकर दिशा निर्देश भी दिए गए। बैठक में जिला पंचायत राज पदाधिकारी मोनिका रानी टुट्टी ने बताया कि गुमला जिला अंतर्गत त्रिस्तरीय पंचायत निर्वाचन 2021 चार चरणों में संपन्न कराया जाएगा, जिसके तहत प्रथम चरण में रायडीह, सिसई एवं भरनो प्रखंड। प्रत्येक प्रखंड में बनेगा स्टेडियम। मंत्री सत्यानंद भोक्ता। चतरा के स्थानीय जवाहर नेहरू स्टेडियम में जिला एथलेटिक्स एसोसिएशन के तत्वावधान में दसवीं चतरा जिला एथलेटिक्स प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसका उद्घाटन बतौर मुख्य अतिथि राज्य के श्रम नियोजन प्रशिक्षण सह कौशल विकास मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने जेवलिन थ्रो कर किया। बता दें, उन्होंने कहा कि जिले के सभी प्रखंडों में स्टेडियम का निर्माण कराया जाएगा। स्टेडियम निर्माण का प्रस्ताव भेजा गया है। उन्होंने कहा कि शीघ्र ही खेल मंत्री से मिलकर इनके प्रस्ताव पर मोहर लगवाने का काम करेंगे, ताकि जल्द से जल्द स्टेडियम निर्माण का मार्ग प्रशस्त हो। राज्य विश्वविद्यालयों में रिक्त पद जल्द भरे राज्यपाल। झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने राज्य विश्वविद्यालय में रिक्त पदों पर लंबे समय से नियुक्ति नहीं होने पर चिंता और नाराजगी जाहिर की। इसे एक गंभीर समस्या बताते हुए उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालय को भी रोस्टर क्लियरेंस कर समय पर भेजना चाहिए। राज्यपाल ने रिक्त पदों को जल्द भरने का निर्देश दिया। उन्होंने सोमवार को राजभवन में राज्य के विभिन्न विश्वविद्यालय के शैक्षणिक व प्रशासनिक कार्यों की उच्च स्तरीय समीक्षा की।
दुर्गा पूजा को लेकर प्रशासन अलर्ट। दुर्गा पूजा को लेकर राज्य भर के सांप्रदायिक तत्वों को चिन्हित किया जा रहा है। सभी जिलों में उन लोगों की सूची बनाई जा रही है जो सांप्रदायिक कांडों में संलिप्त रहे हैं। ऐसे कांडों में शामिल लोगों पर पुलिस ने थाना स्तर पर क्या कार्रवाई की है, इसके बारे में भी जानकारी जुटाई जा रही है। पूजा के दौरान उत्पाद में शामिल तत्वों के बारे में भी सभी थानों से जानकारी ली जा रही है। ऐसे लोगों को चिन्हित कर उन पर निरोधात्मक कार्रवाई की जा रही है। घटना की वजह और उसकी पृष्ठभूमि में शामिल लोगों के बारे में भी जानकारी इकट्ठा की जा रही है। एचईसी कामगारों ने वेतन के लिए प्रदर्शन किया। वेतन भुगतान की मांग को लेकर एचईसी मजदूर संघ ने सोमवार को एचईसी मुख्यालय के समक्ष प्रदर्शन किया और प्रबंधन का पुतला जलाया। संघ के नेताओं ने कहा कि छह माह से कामगारों को वेतन नहीं मिला है, बावजूद वह उत्पादन बढ़ा रहे हैं। कोरोना काल में भी प्रबंधन ने कामगारों को किसी प्रकार की सुविधा नहीं दी। बता दें, कोरोना काल में वेतन भी नहीं दिए गए, अब त्यौहार आ गए हैं, ऐसे में बिना वेतन के काम करना मुश्किल हो रहा है। कामगारों का आक्रोश बढ़ता जा रहा है, जो किसी दिन भी फूट सकता है। इटकी में हाथियों ने तीन घरों को क्षतिग्रस्त किया। इटकी के जंगलों में एक सप्ताह से अड्डा जमाए पंद्रह हाथियों का झुंड रविवार की रात तीन घरों को क्षतिग्रस्त कर दिया है। बता दें, हाथियों ने चचगुरा महरा पतरा के पास मनोज लकड़ा, भगत बिरसा उरांव और कुल्ली गांव में इंदुआ उरांव के घर को क्षतिग्रस्त कर दिया है। वहीं पलमा गांव में संतोष तिग्गा के ग्रीन हाउस को क्षतिग्रस्त करने के बाद बिजली ट्रांसफार्मर में लगे एमसीबी को तोड़ डाला है। ग्रामीणों के अनुसार हाथियों का झुंड कुल्ली जंगल से निकलकर महरा पतरा होते हुए रांची गुमला मुख्य मार्ग को पार कर पलमा गांव पहुंचा है। कोरोना काल में मौत के बाद पेंशन वाले आधे आवेदन खारिज। कोरोना संक्रमण के दौरान अपनों को खोने वाले गरीब परिवारों को पेंशन योजना से जोड़ने का कार्य जारी है। इसके लिए रांची जिले के सभी 22 अंचलों के 403 परिवारों को चिन्हित किया गया था और आवेदन मंगाए गए थे, लेकिन जांच के बाद 240 परिवार पेंशन के लिए योग्य नहीं पाए गए। बता दें, अब सिर्फ एक परिवारों को ही पेंशन का लाभ देने की कार्रवाई की जा रही है। तिरानवे परिवारों को पेंशन योजना से जोड़ दिया गया है, वहीं इकहत्तर परिवारों को जोड़ने की प्रक्रिया जारी है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या अंठानवे है। भारत में सोलह हज़ार सात सौ बावन नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख पैंतालीस हज़ार छः सौ नवासी है। प्रियंका गांधी की गिरफ्तारी योगी और मोदी सरकार की तानाशाही। झारखंड के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी गांव में किसानों की दर्दनाक मौत और पीड़ित परिजनों से मिलने जा रही कांग्रेस की वरिष्ठ नेत्री प्रियंका गांधी की गिरफ्तारी भाजपा नेतृत्व वाली केंद्र तथा यूपी सरकार के तानाशाही रवैया को दर्शाता है।
डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने सोमवार को कहा कि भाजपाई हुकूमत देश के लोकतंत्र पर प्रहार कर रही है, अधिकारों को कुचल रही है, लेकिन पार्टी देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था पर तानाशाही को हावी नहीं होने देगी। दिसंबर में पूरा होगा कोल विद्रोह का 190 वर्ष। छोटा नागपुर की धरती पर 1831 ईस्वी में हुए कोल विद्रोह का दिसंबर 2021 में 190 वर्ष पूरा हो जाएगा। इसको लेकर मोराबादी मैदान में भव्य कार्यक्रम का आयोजन होगा। आयोजन राष्ट्रीय आदिवासी इंडिजीनियस धर्म समन्वय समिति झारखंड प्रदेश द्वारा होगा। यह जानकारी पूर्व कानून मंत्री देव कुमार धान ने दी। उन्होंने बताया कि कोल विद्रोह दिवस समारोह में विद्रोह में शामिल हुए वीर बुद्धू भगत सहित सैकड़ों अमर शहीदों को याद किया जाएगा और श्रद्धांजलि दी जाएगी। धनबाद जज मौत मामला। धनबाद के जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तम आनंद की मौत मामले में गिरफ्तार ऑटो चालक लखन वर्मा और राहुल वर्मा सीबीआई के समक्ष लगातार अपने बयान बदल रहे हैं। सीबीआई ने सोमवार को विशेष न्यायालय में आवेदन देकर यह आरोप लगाया है। सीबीआई ने कोर्ट को बताया कि दोनों पेशेवर अपराधियों की तरह अपना बयान बदल रहे हैं। कई आपत्तिजनक चीजें जब्त की गई है, जिससे उन पर शक गहराते जा रहा है। कोयला कर्मियों को मिलेगा बहत्तर हज़ार पाँच सौ का बोनस। कोल इंडिया के लगभग अढ़ाई लाख कर्मियों को बहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये का बोनस मिलेगा। ग्यारह अक्टूबर तक बोनस का भुगतान हो जाएगा। बता दें, बोनस मद में लगभग 1812 करोड़ रुपए का भुगतान किया जाएगा। हालांकि अटेंडेंस के आधार पर भुगतान के कारण कुल राशि में कुछ कमी आती है। बता दें, पिछले साल अड़सठ हज़ार पाँच सौ मिला था। पिछले साल से चार हज़ार ज़्यादा इस बार भुगतान किया जाएगा। झारखंड के लोहरदगा स्थित अजय उद्यान में सोमवार को शहीद पुलिस अधीक्षक अजय कुमार सिंह के शहादत दिवस पर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। उपायुक्त दिलीप कुमार टोप्पो ने कहा कि नक्सलियों के साथ मुठभेड़ में शहीद हुए अजय कुमार सिंह जैसे बहादुर पुलिस पदाधिकारी को हमने खो दिया है, लेकिन उनकी प्रेरणा हमेशा अनुकरणीय है। इस दौरान नक्सलियों से उन्होंने अपील की है कि समाज की मुख्य धारा से जुड़े और सरकारी योजनाओं का लाभ लेकर विकास में सहयोग करें। एसीबी की टीम ने चतरा एसडीओ के स्टेनो को घूस लेते दबोचा। एसीबी की टीम ने सोमवार को चतरा के अनुमंडल पदाधिकारी मुमताज अंसारी के स्टेनो चंद्रकांत को पच्चीस हजार रुपया घूस लेते हुए रंगे हाथ दबोच लिया है। बता दें, एसडीओ का स्टेनो हंटरगंज प्रखंड के पीडीएस के डीलर प्रदीप कुमार यादव से अनुमंडल कार्यालय में घूस का पैसा ले रहा था। डीलर की निलंबित पीडीएस दुकान का निलंबन वापस करने को लेकर पचास हजार रुपये की मांग स्टेनो ने की थी। इस बात की जानकारी पीडीएस डीलर ने एसीबी टीम को दी थी। इसके बाद एसीबी की टीम ने योजनाबद्ध तरीके से एसडीओ के स्टेनो को दबोचने का प्लान बनाया।
सिमडेगा में बनाए जा रहे एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम। सिमडेगा शहरी क्षेत्र के एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में कराए जा रहे कार्य में गुणवत्ता का ख्याल नहीं रखा जा रहा है। गुणवत्तापूर्ण कार्य नहीं किए जाने के कारण सरकार का लाखों रुपए बर्बाद हो रहा है। बता दें, एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में अप्रैल माह में ही सब जूनियर नेशनल हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था। इस दौरान एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में नया गोल पोस्ट लगाया गया था, किंतु निम्न स्तर का गोल पोस्ट लगाने के कारण पाँच महीने में ही गोल पोस्ट पूरी तरह जर्जर होकर टूट गया है। 20 अक्टूबर से सिमडेगा एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में फिर से एक बार नेशनल जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है, जिसमें विभिन्न राज्यों से हॉकी खिलाड़ी चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए पहुंचेंगे। भोजपुरी एकता मंच की मांग राज्य हित में होगा बड़ा आंदोलन। भोजपुरी एकता मंच द्वारा बौर पहाड़ी मैदान में जनसभा सह विचार गोष्ठी कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए विधायक सीपी सिंह ने कहा कि मुख्यमंत्री राज्य में भाषा के नाम पर लोगों में आपसी मतभेद करना चाहते हैं। भोजपुरी एकता मंच ने भाषा की एकता और सम्मान के लिए बहुत अच्छा कदम उठाया है। हम मंच के साथ अंतिम दम तक आंदोलन का साथ देने का वादा करते हैं। उन्होंने कहा, जरूरत पड़ी तो बड़ा आंदोलन किया जाएगा। लोहरदगा में जागरूकता रथ रवाना। समाज कल्याण विभाग लोहरदगा की ओर से जिले में डायन प्रथा उन्मूलन के लिए प्रचार रथ को रवाना किया गया। बता दें, डीसी दिलीप कुमार टोप्पो ने समाहरणालय परिसर से सभी प्रखंडों के लिए प्रचार रथ को रवाना किया। इस प्रचार रथ के साथ कला दल का जत्था भी अगले सात दिनों तक रहेगा, जहां कलाकारों द्वारा डायन प्रथा उन्मूलन के लिए लोगों को जागरूक किया जाएगा। बता दें, यह प्रचार रथ पाँच अक्टूबर को भंडरा, छः अक्टूबर को कैरो, सात अक्टूबर को कुड्डू, आठ अक्टूबर को स्नेहा, नौ अक्टूबर को किस्को और दस अक्टूबर को पेशरार प्रखंड में मौजूद रहेगा। रांची के झिरी में बायोगैस प्लांट। झिरी में कचरा निष्पादन के लिए प्रस्तावित गेल इंडिया के कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट के लिए बनने वाली सड़क के लिए ग्रामीणों ने जमीन देने से इनकार कर दिया है। नगर निगम महीने भर से सड़क के लिए जमीन उपलब्ध कराने की कोशिश में जुटा था। ग्रामीणों को मनाने की कोशिश चल रही थी, मगर नाकाम रही। ग्रामीणों का कहना है कि वो सड़क के लिए तभी जमीन देंगे जब नगर निगम बायोगैस प्लांट में मुआवजे के साथ ही उन्हें अस्थायी नौकरी भी दे। धन्यवाद।